हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे कि aamaadmiparty भारत की नौवीं नेशनल पार्टी बन गई है। जी हाँ, उसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और क्या-क्या क्राइटेरिया है नेशनल पार्टी बनने के लिए। देखिए, यहाँ पर aamaadmiparty का जो ट्विटर अकाउंट है वहाँ से आप देख सकते हैं, एक छोटी सी aamaadmiparty को राष्ट्रीय पार्टी बनाने के लिए गुजरात की जनता का बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, गुजरात की जनता का यहाँ पर शुक्रिया किया जा रहा है। आप सभी को पता होगा कि जो गुजरात का अभी चुनाव हुआ है उसमें BJP बहुत बड़े बहुमत से जीती है। 156 यहाँ पर सीटें हैं। aamaadmiparty केवल 5 सीटें ही यहाँ पर जीत पाई है। फिर गुजरात की जनता का शुक्रिया किस लिए किया जा रहा है और कैसे गुजरात की ये 5 सीटें या गुजरात का जो इलेक्शन है वो यहाँ पर aamaadmiparty को नेशनल पार्टी बना सकता है, ये सारी बातें आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, aamaadmiparty जो इलेक्शन कमिश्नर ने, आप देखेंगे कि चुनाव जो रिजल्ट है वो 8 दिसंबर को घोषित किया। उस घोषणा में साफ-साफ ये क्लियर हुआ कि aamaadmiparty जो है यहाँ पर गुजरात के विधानसभा चुनावों में 5 सीटें जीता कर आया है और जो उसका वोट परसेंटेज है वो यहाँ पर 13% रहा है। इसका मतलब ये होता है कि वो ट्रैक पर है to be recognise as a national party by the election commission of India. अब इन सब के बाद सबसे बड़ा जो सवाल उठता है वो ये उठता है कि नेशनल पार्टी होती क्या है और उसका रिकॉग्निशन जो है किस आधार पर किया जाता है। क्योंकि aamaadmiparty अगर आप देखें 2012 से लेके 2022, 10 साल लगे उसको नेशनल पार्टी का दर्जा मिलने में। हालांकि अभी ये मिला नहीं है, लेकिन यहाँ पर इलेक्शन कमीशन द्वारा जैसे ही आधिकारिक रूप से घोषणा कर दी जाएगी ये टैग उनको मिल जाएगा। तो जैसे आपको पता चल रहा है नाम से ही, नेशनल पार्टी यानी राष्ट्रीय लेवल की पार्टी, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर नेशनलिटी इन्वॉल्व है। और जो रीजनल पार्टीज होती हैं वो एक कह सकते हैं कि रेस्ट्रिक्टेड एरिया होता है उनका, एक राज्य या एक से दो राज्य मान सकते हो, या मतलब एक लिमिटेड एरिया है कि वहीं पे उनकी राजनीति चलती है। नेशनल लेवल की पार्टी होने का मतलब है कि पूरे भारत में उनका कहीं ना कहीं नाम चलता रहता है। तो नेशनल पार्टीज़ क्या है, थोड़ी सी नॉर्मली बड़ी पार्टीज़ होती हैं जो पूरे इंडिया में कहते हैं कि चुनाव लड़ती हैं, राज्यों राज्यों में जाती हैं। आप जैसे मेनली जो पार्टीज़ हैं वो BJP और Congress को मान सकते हैं। उसके अलावा कुछ छोटी पार्टीज़ भी ऐसी हैं जैसे communist parties हैं जो आपको नेशनल पार्टी की लिस्ट में देखने को मिल जाएंगी। अब उसका कुछ क्राइटेरिया होता है कि भाई ऐसे छोटी पार्टीज़ जो हैं वो भी कैसे हो गए कि हम तो नाम भी नहीं सुना communist parties का, फिर ऐसे कैसे हो गया। तो देखिए, इसका कुछ क्राइटेरिया है जो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन द्वारा डिसाइड किया जाता है। कुछ पार्टीज ऐसी होती हैं अगर आप देखें कि जो पार्टीज क्या हैं बहुत ज़्यादा नेशनल लेवल पर अपने आप को साबित करना चाहती हैं, नेशनल अफेयर्स जो मुद्दे होते हैं उन पर अपने पॉइंट रखती हैं। आप DMK देख सकते हैं तमिलनाडु में, आरजेडी बिहार में, आंध्र प्रदेश में वाईएसआरसीपी और तेलंगाना में टीआरएस और उड़ीसा में अगर हम बात करें BJD। तो अब बात करते हैं how is a national party defined. देखिए नेशनल पार्टी की जो डेफिनेशन है वो क्या है, कैसे पता चलता है कि कौन सी पार्टी नेशनल पार्टी है, इलेक्शन कमिश्नर यहाँ पर इलेक्शन कमीशन जो है उसका क्या रोल है। तो election commission of India has laid down the technical criteria. जो भी टेक्निकल क्राइटेरिया होते हैं वो eci द्वारा ले डाउन किए जाते हैं कि भैया किस पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाएगा। ए पार्टी मे गेन और lose national party status from time to time. ऐसा नहीं है कि आपको अगर एक बार नेशनल पार्टी का दर्जा मिल चुका है तो वो दर्जा आपका परमानेंट हो गया, जी नहीं, वो इलेक्शन कमीशन के ऊपर है, कभी भी उस दर्जे को हटा सकता है और कभी भी उसको वापस दे सकता है, लेकिन कुछ कंडीशंस हैं, उस कंडीशंस के साथ में। ऐसा नहीं है जो उसकी मर्जी होगी जब आपको हटा देगा और जब उसकी मर्जी होगी तो आपको वो दर्जा दे देगा। तो देखिए अगर हम बात करें as per election commission India जो political parties and election symbols 2019 handbook है, उसके आधार पर किसी भी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है अगर वो निम्न में से जो आप मैं बताने वाला हूं यहां पर तीन बातें हैं, उन तीन में से किसी भी एक कंडीशन को, किसी भी एक शर्त को अगर वो पार्टी फॉलो कर जाती है तो यहां पर उस पार्टी को नेशनल लेवल का दर्जा दिया जाता है। जैसे if it is recognised as state party in four और मोर स्टेट्स, यदि कोई पार्टी जो है चार या चार से अधिक राज्यों में एक राज्य की पार्टी, स्टेट पार्टी रिकॉग्नाइज की जाती है इलेक्शन कमीशन द्वारा, तो देखिए यहां पर उसको ऑटोमेटिकली नेशनल पार्टी का दर्जा मिल जाता है। पहला पॉइंट तो यह है। अब स्टेट पार्टी क्या है वो भी मैं पॉइंट इसके बाद में आपको बताऊंगा। दूसरा पॉइंट है if its candidates polled out at least six percent of total valid votes in any four और मोर स्टेट्स, यदि छः परसेंट जो टोटल वैलिड वोट्स पड़े हैं उनका चार या चार से अधिक राज्यों में लास्ट लोकसभा या असेंबली इलेक्शंस में हासिल कर लेते हैं और एटलीस्ट लोकसभा पोल्स में उनके फोर एमपी होने चाहिए। तो तीसरी कंडीशंस क्या है, if it has won at least two percent of the total seats in the Lok Sabha from not less than three states, तीन राज्यों में मिलाकर कम से कम उनके दो परसेंट जो भी लोकसभा की सीट्स होती हैं वहां पर इतनी लोकसभा सीट उनको हासिल करनी होती है। तो अगर हम बात करें तीसरे पॉइंट से शुरू करते हैं हम, तो देखिए 543, 545 जो सीट्स आपकी लोकसभा में हैं तो लगभग 11 सीट लोकसभा में उनको जीतनी पड़ेंगी तीन राज्यों में मिला के। तो देखिए ये क्राइटेरिया तो यहाँ पर समाप्त हो जाता है, इस क्राइटेरिया के आधार पर इनको नेशनल पार्टी नहीं बनाया जा सकता। दूसरी कंडीशन क्या है, Four MP in the last Lok Sabha, ये भी नहीं है, यहाँ पर कोई भी लोकसभा में एमपी aamaadmiparty का नहीं है। अब बचती है condition one, if it is recognise as state party in four और मोर स्टेट्स, यानी ये कंडीशन यहाँ पर आपको सुटेबल बैठती है। लेकिन इसमें एक पॉइंट है कि state पार्टी क्या होती है, अब हम इसी पॉइंट पे आगे बढ़ते हैं। अब state पार्टी बनने के लिए क्या कंडीशन है, देखिए, at least six percent vote share in the last assembly elections and have at least two M L As. देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि जो लास्ट असेंबली इलेक्शन हुआ है किसी राज्य में, जैसे अभी मैं गुजरात का या हिमाचल प्रदेश का एग्जाम्पल लेना चाहूँगा, जो भी लेटेस्ट चुनाव हुए हैं, वहाँ पर अगर किसी पार्टी को छः परसेंट वोट शेयर मिल जाता है असेंबली इलेक्शन में और कम से कम उसके दो एमएलए जो हैं वो यहाँ पर जीत जाते हैं, तो यहाँ पर उस पार्टी को राज्य की पार्टी का दर्जा मिल जाएगा। और अदरवाइज क्या ऑप्शन है, have six percent vote share in the Lok Sabha elections. अगर अभी लोकसभा इलेक्शंस की बात करें, ये तो थी विधानसभा इलेक्शंस की, अगर लोकसभा में इलेक्शन होते और यहाँ पर देखेंगे सिक्स परसेंट वोट उनको मिल जाती और कम से कम उस state से एक एमपी भी उनका चुन लिया जाता, तो इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन अगर हो जाती तो यहाँ पर उसको राज्य की पार्टी का दर्जा मिल जाता। अब देखिए जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ पर ये जो सीट्स हैं ये यहाँ पर गुजरात में कितनी जीती हैं, पाँच। वोट परसेंटेज कितना है, तेरह परसेंट रहा है, यानी ये दोनों कंडीशन यहाँ पर फिल कर जाते हैं गुजरात में कौन सी पार्टी, state पार्टी होने के लिए। अब देखिए आपके समय में ये बात आ गया कि गुजरात में state पार्टी हो चुकी है। ये यहाँ पर और देखेंगे पॉइंट्स जो हैं, ये और भी काफी पॉइंट्स हैं, आप इसका आप देख सकते हैं। अब जैसा आप सभी को पता है कि दिल्ली और पंजाब यहाँ पर भारी बहुमत है aamaadmiparty के पास में और उनकी सरकार भी है, तो देखिए ऑब्वियस सी बात है कि वहां पर वो राज्य की पार्टी तो हो चुकी है ऑलरेडी। तीसरी बात आती है कि गोवा जो असेंबली इलेक्शंस हुए थे, गोवा असेंबली इलेक्शंस जो मार्च में हुए थे, वहां पर जो aamaadmiparty है उनको six point seven seven percent vote share मिला था और दो एमएलए भी थे उनके। तो देखिए जो कंडीशन थी state चुनाव के लिए, यहाँ पर आप देखेंगे कि छह परसेंट वोट शेयर और दो एमएलए वो यहाँ पर गोवा ने आपकी फिल कर दी थी, यानी तीन राज्यों में ऑलरेडी यहाँ पर aamaadmiparty को दर्जा प्राप्त था state पार्टी का। अब बात बचती है जो हिमाचल या गुजरात में क्या स्थिति है। अब दोनों में से किसी भी एक राज्य में अगर उनके पास दो एमएलए और छह परसेंट वोट शेयर आ जाता तो देखिए वो नेशनल पार्टी बन जाएगी। तो देखिए अगर बात करें हिमाचल की तो देखिए वहां पर उनका वोट शेयर जो है बहुत ही बेकार रहा है और यहां पर उनका वोट शेयर देख सकते हैं एक परसेंट के आसपास है। अब गुजरात में उनका वोट शेयर तेरह परसेंट है और जो आपके एमएलएज हैं वो भी पांच बन चुके हैं, तो यानी चार राज्यों में कुल मिला के उसको राज्य पार्टी का दर्जा अब मिल जाएगा।
तो या it that made it 4 states. अब बात आती है what are the other national parties. अब ऐसी कौन-कौन सी, मैंने बताया कि नौवीं नेशनल पार्टी बन चुकी है, तो 8 पार्टीज कौन-कौन सी हैं ये नाम आप देख सकते हैं। BJP, Congress, TMC, CPIM, CPI, NCP, BSP and NPP, National People's Party, जिसको 2019 में ये दर्जा दिया गया था। Once the official result of Gujarat elections are announce, aap will become the 9th party to be recognise as the national party. अब देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि अब नेशनल पार्टी बनने के बाद में क्या चेंज ऐसे हैं जो आपके लिए बेनिफिट होने वाले हैं। आम आदमी पार्टी जो इतना खुश है इस बहुमत से कि जो उनको गुजरात से मिला है, कि गुजरात की जनता का धन्यवाद दे रहे हैं कि हमें आपने राष्ट्रीय पार्टी बनाने में मदद की है। तो देखिए अब सबसे बड़ी चीज़ क्या है, आपका जो चुनाव चिन्ह है आपको पता है कि झाड़ू है, ब्रूम। अब वो पूरे राज्य में कहीं भी चुनाव लड़ेंगे तो इस चुनाव चिन्ह के साथ लड़ सकते हैं। अगर ऐसा नहीं होता, राज्य नेशनल लेवल की पार्टी नहीं होती, तो देखिए ये कोई मैंडेटरी नहीं होता है कि आपका चुनाव चिन्ह आपके पास ही रहेगा। लेकिन अगर आप नेशनल लेवल की पार्टी हैं तो आपका चुनाव चिन्ह जो है फ्रीज कर दिया जाएगा, वो किसी और को नहीं दिया जा सकता। पहली चीज। नंबर सेकंड पॉइंट जो बेनिफिट होगा, जो भी आकाशवाणी या दूरदर्शन पर ब्रॉडकास्ट होता है, टेलीकास्ट होता है, नेशनल पार्टीज को उसके लिए चुनाव के टाइम में कुछ समय दिया जाता है, एक सीमा दी जाती है कि भाई आप इतने टाइम तक अपना यहाँ पर प्रचार कर सकते हैं, अपने बारे में एक्सप्रेस कर सकते हैं। They can have a maximum of 40 star campaigners. चुनाव के टाइम में 40 स्टार कैंपेनर्स वो रख सकते हैं। और देखिए जो उनका खर्चा होगा वो कैंडिडेट के खर्चे में काउंट कि भाई एक चुनाव आदमी जो है, एक कैंडिडेट अपने लोकसभा चुनाव में और या कह सकते हैं विधानसभा चुनाव में इतना खर्चा कर सकता है, तो उसको खर्चे में काउंट नहीं किया जाएगा। They get government land to build party headquarters. देखिए जो पार्टी का हेडक्वार्टर्स है उसको बनाने के लिए जो जमीन है वो गवर्नमेंट लैंड होगी, सरकारी जमीन आपको प्रोवाइड की जाएगी कि आप अपना यहाँ पर हेडक्वार्टर बना सकते हैं। Recognise state and national parties need only one proposer to file nomination. Nomination आपको भरना है, अगर आप नेशनल पार्टी की तरफ से कोई नॉमिनेशन भरना चाहते हैं तो देखिए आपको केवल एक प्रपोजर ही रिक्वायरमेंट होगा कि भाई जो आपको प्रपोज करे कि भैया ये नॉमिनेट, नॉमिनेशन के लिए आया है। They get 2 sets of electoral rolls free of cost at the time of revision of rolls. देखिए अगर इलेक्टोरल रोल्स जो होता है उनमें किसी भी तरह के जो मतपत्र होते हैं उसमें कोई भी रिवीजन होता है तो यहाँ पर दो जो इलेक्टोरल रोल्स हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाएंगे, जो नेशनल लेवल की पार्टी होगी या स्टेट लेवल की पार्टी होगी। Their candidates can get one copy of electoral roll free. जो उनके कैंडिडेट्स हैं सबको एक एक कॉपी इलेक्टोरल रोल की जो है फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाएगी ड्यूरिंग द जनरल इलेक्शंस। तो देखिए ये बेनिफिट्स वो बेनिफिट्स हैं जो केवल नेशनल लेवल की या स्टेट लेवल की पार्टीज को प्राप्त होते हैं। तो ये सारे प्रोविजंस जो हैं, ये सारे बेनिफिट्स जो हैं अब aamaadmiparty को भी मिलने लगेंगे। यही वजह है कि गुजरात में काफ़ी बुरी तरह से हारने के बाद यहाँ पर उनको नेशनल लेवल की पार्टी का दर्जा मिल जाएगा और यही उनके लिए सबसे बड़ी जीत है। यही वजह है कि उन्होंने इतना ज़्यादा प्रचार किया गुजरात में जाके, ताकि उनको पता था कि एक बार हम नेशनल लेवल की पार्टी बन जाएंगे तो हमारे लिए बहुत सारी राहें आसान हो जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे ऐसी ही नॉलेज वाली वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।